हे धूल के पुद्र स्वर्ग में और धर्ती पर जो भी है वह सब मैंने तुम्हारे लिए बनाया है सिवाए मानव हिर्दे के जिसे मैंने अपने सौंदर और महिमा का निवास इस्थल बनाया है फिर भी तुने मेरे निवास को मेरे अतिरत किसी अन्य को दे दिया है और जब कभी भी मेरी पावंता का प्रकटी करण अपने घर पहुचा है तब उसने वहां किसी अजनबी को पाया है और तब स्वैम को ग्रह विहीन महसूस कर तेजी से अपने प्रियतम के वितान तले लौट आया है फिर भी मैंने तेरे भेद को छिपाय रखा है और तुझे लजजित करने की इच्छा नहीं की है